नमस्कार दोस्तों जानी केसे में आपका स्वागत हैं हम रोजाना स्वास्त सम्मंदि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथी बेल आइकोन को जरूर दबाए जिससे की हमारे सबी फीडियो की नौटिपिकेशन मिले आपको सबसे पह स्वास्त को हमेशा फिट रखने वाला चूर्ण इस चूर्ण को बनाने के लिए आपको अश्वगंदा की जड़ की जरूरत होगी अब जितनी मातरा में अश्वगंदा की जड़ लेते हैं उतनी ही मातरा में आपको शक्कर लेनी है और अब आपको अश्वगंदा की से साफ करके दूप में सुखा कर इसका चूड़न बना लेना है और अब आपको शक्कर तथा इस चूड़न को आपस में मिला कर किसी काच के बरतन में रख देना है अब आपको हर रोज सुबह और शाम के समय तीन-तीन ग्राम चूड़न गर्म दूद में डालकर उसे अच्छी किरु़न के अच्छी हो किरु़न घजाए